आप लोग के साथ शेयर करूंगे यह एक चिकेन रेसिपी है नॉन वेज रेसिपी यह पेपर चिकेन या तो काली मेड चिकेन बहुत ही यम्मी डेलिशन और इजी रेसिपी है बहुत ही कम इंग्रेडियन से बनता है मैं मोमिस किचेन में संग मित्रा आप सब को स्वागत करती ऑद करेंगे मैरेनेशन के लिए हैं ुद्राथ यह ते स Physics रेकेवत बाहडने लेड़ा रुड़ा सा थूछत नमक नावी डाल देंगे पनाएंगः इसके बाद उद्रा यह कहा के लिध करते हैं अप्रोक जह तो कुटी हुई कलीमिल डाल सकते हैं मेरे पास यह था तो मैं डाल दी हूँ इसके बाद निम्बू का रस डाल देंगे लाइम जूस अगर शीड्स है तो सीड्स को निकाल लेंगे नहीं तब करवा हो जाता है तो यह जो निम्बू का रस और थोरा सा डाल दी इसके बाद अच्छे से इसको मिला लेंगे और अब इसमें डालेंगे अद्रक लसन का पेस्ट अब फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कहुं旗 और बहुत ही काम इंग्रेडियंस से बनता है और यहें बीलिख मतलब कॉम टेल में नां बनता है जो चीज अविलेबल है उसी चीज से बनता है तो बहुत ही आसन रेसीपी है अब ही क्या करंगे मिक्स कर लिए तो कवर करके रख देंगे थुरी दिर के लिए आप एनावर कम से कम और साइड में रख देते हैं इधर देखिए प्याद स्लाइस करके मैं अल्रीड रख दी हूँ अब एक पैन ले लेंगे पैन गरम करके इसके बाद इसमें डालेंगे देखिए यह इना स्टार्ट करके हिसाब से यह लांच या डिनार में भी रोटी या पराठा के साथ ले सकते हैं या तो चावल फ्राइड रैस किसी के साथ भी ले सकते हैं आप तेल गरम होती है और जो स्लाइस करके रख देखिए इसको डाल दूंगी हरकस होते कर लिंगे जादा लाल मत किजिएगा प्यूकि इसको पेस्ट बनाएंगे अभी इसका बहुत ह तक बने रहेगा नहीं तो पाता नहीं चलेगा कि कैसे बनाएं हैं यह पोड़ा, और चलेगा है तो कियूंगी है नहीं । Une приб pond याट बनाना के देखिए भी इसमें डाल दूंगे थूरइगा पानी का निया दर गर और बहुत है क्योंकि इसको पेस्ट बनाना है आब इसमें डालेंगे थूद साइल शुद्रेश क्योंकि काली मिल शिकन है कौन जालेंगे जो पेपर कॉन है इसको डालेंगे के ढल के थूदेश्ट भॉइल कर लेंगे शुर्दाल बढ़िया अनक्माइन ज सबढ़ें गढ़ा कोई जुँ में अब और इसमें तेल डालेंगे, कड़ाई न BURN似 गरम होते हैं तेल गरम कर लेंगे रिफाइन डॉयली उसकी हुई हाँ पे और जो मैं गरम मसाला जो खड़ा वाला गरम मसाला डाल दी हूँ दाल चिनी, इलाइची, पेपर कॉर्ण, पिज्जा वित्री, लॉंग डाली हूँ और इसके बाद इसमें डाल देंगे जो महरीनेटिट चिकन है इसको डाल दूंगी मैंनेट करके जो रखी थी बस इसके सॉर्टे कर लेंगे यह हेल्दी डीश है बहुत आप लोग असानी से इसको कभी भी ले सकते हैं एक प्लेट ऐसे स्टाटर के इसाब से खा लिया या कभी भी खा सकते हैं ऐसे बनाके ज़दा इंग्रियंस में नही ज़एत अज़रे घड़ियंस नहीं है और बहुत ही इजी है पटापट बन जाता है अब क्या करएंगे जाए साफ्ट हो जाए आप इधार क्या करेंगे में यह तो जो बनाएंगे ए ठंडा हो गया में ब्लेंडर में ले ले लेते हैं और एक पेस्ट बना लेतार खाएं और तब तक चिकन जो है बॉल हो रहा है आप इसको पेस्ट बना लेते हैं देखिए बना लिए है पेस्ट और इसको साइड में रख देते हैं आप देखिए इसको ओपेन कर देदे हैं धकन और देखिए काफी हो गया है काफी सॉफ्ट हो गया है चिकन बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है मैनेट करने से तो एकड़म ही टाइम नहीं लगता है अब यह देखिए यह जो पेस्ट बना के रखिए इसको डाल दी हूँ और थोड़ी देर इसको डाल के थोड़ी देर बॉल कर लेंगे देखिए देखने से लग रहा है कितना बढ़िया अभी से दीख रहा है आप इसको क्या करेंगे फिर से कवर कर देंगे कवर करके थोड़ी दिर रख देंगे अब फिर कवर खोल लेते हैं यह अल्मोस्ट हो गया है आप चाहे तो एकड़म ट्राइब कर सकते हैं यह तो थोड़ा एस टेट पर रखके कहन रूटी पराठा चावल राटरेस किसी के साथ भी आप खा सकते हैं इसमें नमक डाल देते हैं अभी पहले नमक नहीं डाली थी और जो मेरीनेशन में डाली थी बाद में नमक में डाली हूँ तो आभी डाल दी हूँ आप जो फिनिशिंग है वो डालते हैं गरम मसला पाउडर डाल दी हूँ और इसमें डालेंगे तो इसके बाद डालेंगे जो गाली मेर्च पाउडर है डाल देंगे आप लिए गोई काली मेर्च इसमें अच्छी से awake दून देजेंगे डाली दून ने कि अच्छे से मिला लेते हैं अब कि इतना प्ता पट बन गया और बहुत पेली हैं कम तेल में बना है और लेस इंग्रेडियंस से बना हैं ज्यादा इंग्रेजेंस इसमें है नहीं ज्यादा मसाला नहीं है बहुत ही एल्दी है आप लुक स्टार्टर के हिसाब से लांच डिनार कभी भी ले सकते हैं आप इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती कि यह देखिए हो गया है आप बांअर बंद कर दिया है अब टीष न सर्फ कर लेते हैं ठीक चाहे तो भी देए काली मिर्च ऺड़ी अपर से स्प्रिंखल कर सकते हैं आप लोग राशी किक पाुडरी इस फिर अब खेसे कि अब थोड़ा सा था दनीया पती तो पहले से डाला हुआ तो पहले से जहा यह यम्य डेलिशस पेपर चिकन और यह थोड़ा से हरी मेर शेकर रख दी हूं बीच में यह मज़ा लीजिए एंजोई किजिए आप लोग इस डिश की बहुत ही मज़ेदार डिश है यह और देखिए मैं तो टेस्ट कर रही हूं आप लोग भी टेस्ट किजिए तो चलिए आ